हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो news में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, फेसबुक ने भारत में पहला इंटरेक्टिव गेम शो लॉन्च किया है। सोशल नेटवर्किंग द दिग्गज फेसबुक ने पहले इंटरेक्टिव गेम शो को लॉन्च करने की घोषणा की है, जिसका शीर्षक भारत में कॉन्फेटी है। कंपनी ने एक बयान में कहा है कि 12 जून से शुरू होने वाला यह इंटरेक्टिव शो बुधवार से रविवार तक फेसबुक में समर्पित वीडियो प्लेटफॉर्म फेसबुक वार पर प्रकाशित किया जाएगा। इस इंटरेक्टिव गेम को सबसे पहले अमेरिका में लॉन्च किया गया था। इसमें भागीदारों को पॉप कल्चर ट्रिविया से जुड़े सवालों का जवाब देना होता है और उसे रोजाना तीन लाख रुपए नगद पुरस्कार जीतने का भी मौका मिलता है। फेसबुक के निर्देशक और भागीदारी प्रमुख मनीष चोपड़ा ने कहा है कि यह भारत में हमारा पहला आधिकारिक शो है और हम यह देखने के लिए ज्यादा उत्साहित हैं कि यह यूजर्स को बेहद तरीके से संलग्न करने और समुदायों को फेसबुक पर असाधारण इंटरेक्टिव वीडियो को अनुभव के साथ लाने में सक्षम करेगा। यह घोषणा मुंबई में आयोजित फेसबुक के सोशल एंटरटेनमेंट समिट में कतर में की गई है। यह शो एक्सक्लूसिव रूप से फेसबुक वार पर प्रकाशित किया जाएगा तथा यह show Canada, UK, Mexico, Thailand, Vietnam और फिलीपींस सहित दुनिया के अन्य हिस्सों में पहले से ही यह उपलब्ध है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, सेना ने तैयार की जम्मू कश्मीर में 10 प्रमुख आतंकवादियों की हिट लिस्ट, जल्द करेगी खात्मा। जी हाँ दोस्तों, सुरक्षा एजेंसियों ने जम्मू कश्मीर में 10 सबसे वांछित आतंकवादियों की एक सूची तैयार की है, जिसमें से हिजबुल मुजाहिदीन का सर्वोच्च कमांडर रियाज अहमद नायकू का नाम भी शामिल है और इसे सफाई या गिरफ्तारी के लिए जल्द ही लक्षित अभियान शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि खुफिया एजेंसी, अर्धसैनिक बलों, सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस ने मिली जानकारी के बाद यह सूचना तैयार की गई है। एक अधिकारी ने बताया है कि नायकू घाटी में हिजबुल मुजाहिदीन मतलब एचएम का मुख्य कमांडर है और इस सूची में उसका नाम सबसे ऊपर है क्योंकि वह कई विध्वंसक गतिविधियों में शामिल हुआ है, जिसकी वजह से सुरक्षा कर्मियों और नागरिकों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। वांछित आतंकवादियों में लश्कर ए तैयबा का सोफिया जिला कमांडर वसीम अहमद उर्फ ओसामा, एचएम का अनंतनाग जिला कमांडर मोहम्मद अशरफ खान, एचएम का बारामूला जिला कमांडर मोहम्मद दीन, श्रीनगर के एचएम का आतंकी सैफुद्दीन मीर उर्फ डॉक्टर सैफ, एचएम का पुलवामा जिला कमांडर अरशद उल हक शामिल है। आपको बता दें कि घाटी में जैश के मोहम्मद का प्रमुख अभियान कमांडर पाकिस्तानी नागरिक हामिद उर्फ आतंकवादी संगठन अल बदर का उत्तर कश्मीर मंडलीय कमांडर जावेद मट्टू, एचएम आतंकवादी एजाज अहमद मलिक और जैश ए मोहम्मद आतंकी जासिद शेख उर्फ उमर अफगानी भी आतंकवादियों की सूची में शामिल है। उन्होंने कहा है कि इस 10 आतंकवादियों के खिलाफ लक्षित अभियान जल्द ही शुरू किया जाएगा। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है बैंक अकाउंट वालों के लिए बड़ी खुशखबरी है मोदी सरकार की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार के दोबारा आने के बाद रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया पहली खुशखबरी दे सकता है। आरबीआई की यह खुशखबरी आपके लिए बड़ी राहत होगी। आप पर कर्ज का बोझ कम हो जाएगा, आपकी ईएमआई कम होने की संभावना है। माना जा रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक की ओर से आम लोगों को एक बार फिर से बड़ी राहत मिल सकती है। इसकी शुरुआत आज से हो गई है। आज से आरबीआई के गवर्नर शशिकांत दास की अगुवाई वाली मौद्रिक नीति समिति की तीन दिनों की बैठक शुरू हो गई है। इस बैठक के नतीजे को लेकर के आरबीआई के गवर्नर मीडिया से बात करेंगे, जिसमें लोगों की बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। आपको बता दें कि मोदी सरकार 2.0 ने यह आरबीआई की पहली मौद्रिक समीक्षा बैठक है। माना जा रहा है कि इस बैठक में आरबीआई लोगों को राहत दे सकता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की बैठकों पिछले दो बैठक में एमपीसी नीतिगत दरों में क्रमशः जीरो दशमलव दो पांच फीसदी की कटौती की गई है, जिसे देखते हुए उम्मीद की जा रही है कि आरबीआई की बैठक में जीरो दशमलव दो पांच फीसदी रेपो रेट की कटौती हो सकती है। जानकारों के मुताबिक 2018 और 19 की चौथी तिमाही में आर्थिक वृद्धि दर पांच साल से नीचे स्तर पर आ गई है, जिसके मद्देनजर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा ब्याज दरों की कटौती की गुंजाइश बढ़ जाती है। अगर आरबीआई लगातार तीसरी बार रेपो रेट में गिरावट का करता है तो आम लोगों को बड़ी राहत होगी, तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी होगी। अगर रेपो रेट में गिरावट होती है तो बैंक की ब्याज दर में गिरावट आएगी और आपका कर्ज पहले सस्ता हो जाएगा और आप पर ईएमआई का बोझ भी कम हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है गूगल मैप में आया बड़ा अपडेट, लाइव ट्रेन स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, गूगल ने अपने भारतीय यूजर्स को बड़ा तोहफा देते हुए गूगल मैप में बड़ा फीचर जोड़ा है। गूगल की इस घोषणा के बाद आपको ट्रेन का लाइव स्टेटस चेक करने के लिए किसी दूसरे ऐप को फोन में नहीं रखने की जरूरत होगी। नए अपडेट के अनुसार आप गूगल मैप में ही ट्रेन की लाइव लोकेशन देख सकेंगे और साथ ही यह भी जान सकेंगे कि आप जिस ट्रेन में यात्रा करने वाले हैं वह कितनी देरी से चल रही है और आपके प्रस्थान स्टेशन पर कितने बजे आएगी। इसके अलावा नए अपडेट के बाद जैसे ही आप एक ऑटो से दूसरे ऑटो में जाएंगे तो गूगल आपको यह भी सटीक रास्ता भी दिखाएगा। यदि आप बस में सफर कर रहे हैं तब भी गूगल मैप आपको बस में पूरी जानकारी देगा। जी हाँ दोस्तों, यदि बस में देरी की से चल रही होगी तो गूगल मैप में आपको रेड कॉलर के नोटिफिकेशन भी मिलेगा। वहीं यूजर्स को हरे रंग के टेक्स्ट में बस का निर्धारित समय दिखेगा। इस फीचर की शुरुआती तौर पर बेंगलुरु, चेन्नई, कोयम्बटूर, दिल्ली, हैदराबाद, लखनऊ, मुंबई, मैसूर, पुणे और सूरत में लॉन्च किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है अमेरिका ने अरब खाड़ी में तैनात किया युद्धपोत, ईरान से बढ़ा तनाव। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका ने अपने aircraft carrier USS Abraham Lincoln की अरब की खाड़ी में तैनाती कर दी है। इस तैनाती की ईरान के साथ अमेरिका के बिगड़ते रिश्ते से जोड़ करके देखा जा रहा है।
दोनों राष्ट्रों के बीच हाल ही में कुछ महीनों में तनाव गहरता जा रहा है। ईरान की रिवोल्यूशनरी गार्ड की ओर से युद्ध न भड़क जाए, इससे बचने के लिए अमेरिका ने यूएसए अब्राहम लिंकन को अरब की खाड़ी में तैनात किया है। यूएसए अब्राहम लिंकन पर तैनात अधिकारियों ने मीडिया को बताया कि उसके सामने कोई भी चुनौती आएगी तो वे उसका मुंहतोड़ जवाब देंगे। अमेरिका की नौसेना ने इस संबंध में बातचीत करते हुए से इनकार कर दिया है कि वे अरब की खाड़ी में हारमूज के पास क्यों नहीं गए हैं। आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि वे उस स्थान पर किसी भी जगह से मिशन के लिए तैनात है। हालांकि लिंकन के कप्तान पुर्तुन ब्राउन ने मीडिया में कहा है कि आप अनजाने में तो कुछ बढ़ाना नहीं चाहेंगे। आपको बता दें कि हारमूज पर ईरान इसीलिए बार-बार दम भरता रहता है क्योंकि वह एक ऐसा जगह है जहां से तेल सप्लाई का रास्ता खुलता है। अगर ईरान हारमूज का रास्ता बंद करता है तो तेल के लिए विश्व भर में हाहाकार मच जाएगा। मई में व्हाइट हाउस में यूएसए लिंकन और उसके पूरे बेड़े को मिड ईस्ट की ओर से बी बावन और सैन्य बल के साथ जाने को कहा गया था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जय श्री राम पोस्ट कार्ड के जवाब में टीएमसी कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री मोदी को भेजा संदेश। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल में टीएमसी कार्यकर्ताओं और दमदम के स्थानीय लोगों ने लगभग दस हजार पोस्ट कार्ड पर वंदे मातरम, जय श्री राम और जय बांग्ला लिखने के बाद उन्हें प्रधानमंत्री narendra modi को भेजा है। दक्षिण दमदम नगर पालिका के चेयरमैन डी बनर्जी ने इस पर कहा है कि हम उनसे यह बताना चाहते हैं कि उनके लोगों के मन में क्या है, हम उनकी गाड़ी के पास जाकर के चिल्लाना नहीं चाहते हैं। आपको बता दें कि ममता बनर्जी ने हाल ही में उस समय अपना आपा खो बैठी जब बनर्जी का काफिला उत्तर 24 परगना जिले के संकटग्रस्त भाटपारा से गुजर रहा था। तभी कुछ लोगों ने जय श्री राम के नारे लगाए, जिसके बाद एक बार फिर से उनका आपा खो बैठा। नाराजगी ममता बनर्जी ने अपनी कार से बाहर निकल करके उन्होंने अपने सुरक्षा कर्मियों से इस पुरुषों के नाम लिखने को कहा। उन्होंने यह कहते हुए सुना गया कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं, आप अन्य राज्यों से आए हैं और यहाँ रह रहे हैं, हमारे साथ दुर्व्यवहार करें, मैं इसे बर्दाश्त नहीं करूंगी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे अपमानित करने की, आप सभी लोगों के नामों और विवरण को लिख लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अपनी कार में वापस जाने के बाद उन लोगों को फिर से जय श्री राम के नारे लगाए और जिस वजह से उन्हें फिर से एक बार फिर उनके वाहन से उतरना पड़ा। और इसके बाद नैहाटी में धारणा में बैठे लोगों ने संबोधित करते हुए ममता बनर्जी ने भाजपा के कुछ कार्यकर्ताओं अपनी कार के सामने आए और उन्हें अपशब्द कहने लगे। उन्होंने पूछा, क्या यही लोकतंत्र है? जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, जम्मू कश्मीर में जल्द हो सकता है परिसीमन, जनसंख्या के आधार पर विधानसभा क्षेत्रों का पुनर्गठन संभव। जी हाँ दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi की सरकार जम्मू कश्मीर में बड़ा फैसला ले सकती है। राज्य में नए सिरे से परिसीमन हो सकता है। जनसंख्या के हिसाब से विधानसभा क्षेत्र में पुनर्गठन की मांग हो रही है। इस फैसले को लेकर के परिसीमन कमीशन विचार कर रहे हैं। परिसीमन पर लगी रोक हटाने का मतलब है कि जम्मू कश्मीर क्षेत्र में विधानसभा सीटों में बदलाव होगा। अगर ऐसा होता है तो जम्मू कश्मीर की मांग के अनुरूप परिसीमन हुआ तो आने वाले समय में उन्हें हिस्से में विधानसभा की सीट आ सकती है। जम्मू कश्मीर के लिए परिसीमन आयोग गठित करने के लिए जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक की गृह मंत्री amit shah से मुलाकात हुई है। जम्मू कश्मीर में नए सिरे से जारी बैठकों में गृह सचिव और इंटरनेशनल ब्यूरो के प्रमुख भी शामिल किया गया है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है वर्ल्ड कप 2019 पाकिस्तान के हाथों मिली हार को कोहली ने किया याद। जी हाँ दोस्तों, भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली ने कहा है कि उनकी टीम में चैंपियंस ट्रॉफी 2017 की गलतियों से सीखा है और आगे बढ़ी है। भारत को चैंपियंस ट्रॉफी में फाइनल के चीर प्रतिद्वंदी पाकिस्तान के हाथों का हार का सामना करना पड़ा है। कोहली ने कहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी के बाद टीम में कलाई के स्पिनरों को लाना टीम के लिए बहुत बड़ा और अहम कदम साबित हुआ है। भारत आईसीसी विश्व कप 2019 में दक्षिण भारत के खिलाफ पहले मैच को अपने अभियान से शुरू करेगी। मैच से पहले संवाददाताओं से बात करते हुए विराट कोहली ने कहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी में जो सीखा है वो यह है कि हम वो क्रिकेट खेलें जो जानते हैं, फाइनल में बेहतर टीम ही जाती है। आपको बता दें कि हमने गैप कम किया है, हम कलाई के स्पिनर लेकर के आए हैं जो मध्य में ओवर के विकेट लेते हैं। चैंपियंस ट्रॉफी की तुलना में हम बेहतर टीम बनेंगे। कोहली ने कहा है कि हम कल के मैच में बेहतर प्रदर्शन खेलेंगे और अपने अनुभव का उपयोग करना होगा। जो टीम दबाव झेल सकती है वे टूर्नामेंट भी जीत सकती है।